नमस्ते, मैं अविनाश आप सबका Time Angle Trading में स्वागत करता हूं। आज bank nifty में एक कंसोलिडेशन मूवमेंट देखी। जैसे कि मैंने ऊपर की साइड में लिखा था कि चालीस हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर या नौ सौ, मैंने शायद लिखा था आठ सौ सत्तर के ऊपर बाय हो जाएगा, ऐसा कुछ मैंने लिखा था, मुझे याद नहीं है। लेकिन वो रेंज आई ही नहीं। एक बताने की बात यह है, सुबह ओपन होके नीचे bank nifty में एक नीचे की साइड में अच्छा कंसोलिडेशन मूवमेंट देख के एक ऊपर की मूवमेंट आ गई। अभी आज के सेशन में bank nifty में क्या हुआ, जैसे कि मैंने कल बोला था कि ये विद इन the दायरे में एक ब्रॉडनिंग पैटर्न बनाने की कोशिश करेंगे। जैसे कि ये हाई जो है, ये हाई का एक Time Angle ऊपर की तरफ जा रहा है, ये जो लो है, ये लो का एक Time Angle नीचे की तरफ जा रहा है, और इसके बीच में इसके बीच में ये मूवमेंट रखने की कोशिश करेंगे। और कल भी कल भी मैं आपको बताता हूँ कि शायद ये दायरा हमको बहुत इंपॉर्टेंट रोल काम करने वाला है। जैसे कि इसके ऊपर शायद जाएगा और वहाँ से नीचे आ सकता है, ऐसे भी हो सकता है, नीचे के साइड में ओपन होके यहाँ से ऊपर जा सकता है। और जो ब्रेकआउट जो पॉइंट रहने वाला है वो चालीस हज़ार इकतालीस हज़ार पकड़ो, इकतालीस हज़ार और उनतालीस हज़ार तीन सौ, ये ऊपर और नीचे में इतना बड़ा गैप होने की वजह से वो वहाँ से एक्चुअल मूवमेंट आने वाली है। तो ये गैप बड़ा है, शायद हम लोग ये दायरे में अगर रहेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर हम ऊपर की तरफ गए तो अच्छी बात है, क्योंकि वहाँ पे एक बाय सिग्नल जनरेट होके अगर वो स्ट्रेंथ दिखाई और ऊपर की तरफ गई तो हम लोग बयालीस हज़ार दो सौ तक की भी मूवमेंट देख सकते हैं, जो यहाँ तक आ सकती है। और नीचे के साइड में अगर यहाँ पे एक छोटा सा बाय सेल सिग्नल जनरेट होगा, आ, एक मिनट, ये छोटा सा सेल सिग्नल जनरेट कहाँ पे होने वाला है, तो चालीस हज़ार चार सौ चालीस और ये आएगा चालीस हज़ार चार सौ, चालीस हज़ार चार सौ के नीचे थोड़ा सा small sell signal within that range में ही रहेगा।
ऐसा कुछ खास उसमें से ज़्यादा आउटपुट आएगा ऐसे मुझे नहीं लग रहा है। फिर भी हम लोग कंसिडर कर सकते हैं यहाँ पे ये सेल सिग्नल आएगा तो टारगेट जो रहेगा उनतालीस हज़ार चार सौ बीस तक का भी हो सकता है। तो यहाँ वो भी सात सौ आठ सौ पॉइंट का मूवमेंट देके जाएगा क्योंकि वॉलेटिलिटी कल के दिन में रहेगी। तो ये जो पॉइंट है नीचे के साइड में चालीस चार सौ, चालीस दो सौ अस्सी, चालीस अस्सी, इन थर्टी नाइन थ्री ट्वेंटी जो पॉइंट है, ये एक्चुअली ये जो लो है, ये जो पहले प्रीवियस लो है उसका डाउनवर्ड एंगल है और उसका थर्टी नाइन थ्री हंड्रेड के आसपास आता है। थ्री ट्वेंटी ऐसे ही लिखा हुआ है, लेकिन थ्री हंड्रेड जो पॉइंट है वो इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा। वहाँ से अगर bank nifty नीचे जाती है तो वहाँ से एक्चुअल सेल ऑफ एक्सपेक्टेड है। और ऊपर की साइड में अगर इकतालीस हज़ार के ऊपर निकलता है, एक सेकेंड ना, हेलो, हाँ मी व्हिडिओ बनवतोय, नंतर मी बोलू, काय काम आहे? सकाळी जाता जाता पण तू पण ठीक आहे, मी नंतर घालून घेऊन ये ना तू, सॉरी। तो ऊपर की साइड में इकतालीस हज़ार का एक अच्छा ब्रेकआउट आ सकता है। तो अभी आज के दिन में क्या हुआ वो, वो मैं आपको बताता हूँ। आज के दिन में देखिए ये एक मूवमेंट यहाँ से एक्सपेक्टेड ऊपर आ गई। कल के दिन में यहाँ पे क्लोजिंग हुई थी, आज के दिन में ऊपर क्लोजिंग करके नीचे के साइड में मूवमेंट दी। अभी क्या हुआ है कि यहाँ पे bank nifty में मैं कंफर्टेबल ही नहीं था। जैसे कि मैं यहाँ पे एक चीज़ को मैं कल देख रहा था कि इसको हम लो करके कंसिडर करते हैं और इसको लो कंसिडर करते हैं, तो ये हाई के ऊपर अगर जाता है मूवमेंट तो एक बाय सिग्नल जनरेट हो जाता है, जो कल उसने इसके ऊपर जाके बाय सिग्नल जनरेट किया था। और कल बाय सिग्नल जनरेट करने के बाद इसने आज जो है वो वहीं पे ही वो एंगल के अंदर सब लाया नहीं, एक सिंगल कैंडल थोड़ा सा अंदर घुसा के ऊपर की साइड में मोमेंटम रखा और वहाँ से ही बाय का मूवमेंट दे दिया। तो ये इम्पोर्टेंट एक रोल था कि ये बाय सिग्नल जनरेट कैसे हुआ। मैं वापस एक बार बोलता हूँ कि ये जो लो है, ये लो मैं ये नहीं पकड़ रहा हूँ, ये पकड़ेंगे तो फिर हमको ये हाई पकड़ना पड़ेगा। तो ये लो के नीचे ये लो मारा, ये हाई अगर हम पकड़ते तो यहाँ पे एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ, यहाँ पे एग्जैक्टली चालीस हज़ार चार सौ पच्चीस में। आज के दिन में ये ऊपर ओपन होके नीचे आया, लेकिन नीचे के साइड में एग्जैक्ट एंगल को पकड़ के वो ऊपर की तरफ निकल गया, तो बाय सिग्नल ऐसे हुआ। अभी आज के दिन में क्या हुआ, तो ये जो आ, अगर हम देखते हैं कि ये एक हाई बना, ये हाई बना तो यहाँ से अगर हम हमको लो यही था, तो जब तक ये लो जो है, ये लो का डाउनवर्ड एंगल टूटा नहीं तब तक तो सेल था ही नहीं। तो यहाँ पे एक्चुअली एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी थी, जो अपॉर्चुनिटी थी। अगर इसके बाद अगर ये ट्रेंड आया तो जैसे कि मैं हर बार बोलता हूँ कि लो के नीचे डाउनवर्ड एंगल डालिए, जैसे कि ये मैंने डाला टूटा नहीं, ये डाला टूटा नहीं, ये डाला टूटा नहीं और ये डाला। अभी यहाँ पे देखिए ये ये लो के सॉरी ये हाई के ऊपर ये हाई मारा, तो आप यहाँ पे इसके नीचे डाउनवर्ड एंगल डालेंगे तो एग्जैक्ट यहाँ पे सपोर्ट लेके वो ऊपर आया। इसके नीचे सेल होने वाला है, ये अगर डाउनवर्ड एंगल टूटता है तो इसके नीचे सेल होने वाला है, इसके लिए एग्जैक्टली यहाँ पे ये मूवमेंट है। अभी कैसे होता है कि आप ऐसे देखेंगे तो देखिए ये लो के नीचे तो लो मार दिया, ये जो लो है ये लो जो है चार सौ चौरासी का है और ये जो लो है चार सौ बहत्तर है, तो इसके नीचे तो मार दिया, फिर bank nifty सेल क्यों नहीं हो गई? तो वो डाउनवर्ड एंगल यहाँ पे सपोर्ट करता है और वापस ऊपर लेके आया। इसके लिए मैं बोलता हूँ कि सेल सिग्नल तभी जनरेट होगा जब प्रीवियस लो का डाउनवर्ड एंगल टूटता है, तो ही सेल सिग्नल जनरेट होने वाला है, अदरवाइज ये ट्रेंड कंटिन्यू रहने वाला है। तो आज के दिन में जो बाय हुआ सेल हुआ वो मैंने आपको बताया। अब मैं आपको निफ्टी में बता देता हूँ। निफ्टी में भी आप देखेंगे कि मैंने कल यहाँ से निफ्टी में कल का जो हाई था वहाँ से मैंने ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ एक पॉइंट दिया था सत्रह हज़ार सात सौ पचास। सत्रह हज़ार सात सौ पचास अगर क्रॉस होता है तो ही बाय सिग्नल जनरेट होने वाला है। और मैंने वीडियो में क्लियर कट बताया था कि यहाँ पे एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो सत्रह हज़ार सात सौ पैंतीस का हाई बना के वहाँ से वन वे निफ्टी नीचे आ गई और वो जो हुई पाँच सौ चवालीस के आसपास आ गई। अभी यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सिनारियो अलग था। ये जो है यहाँ पे कल बाय सिग्नल जनरेट होते हुए ये बाय सिग्नल जनरेट हुआ था। मैं आपको बताता हूँ, ये जो लो है ये लो के नीचे ये लो मारा था और यहाँ पे एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ था। तो आप देखेंगे ये बाय सिग्नल जनरेट हुआ तो यहाँ से ये यहाँ पे ही सपोर्ट लेके वापस ऊपर की तरफ गया। और अगर वैसे नहीं देखते तो ये लो और ये ये जो हाई है ये हाई के ऊपर ये हाई मारा है, ये हाई के ऊपर हाई मारा है, तो ये हाई का जो लो है, अभी देखिए इसको तो हम लो नहीं पकड़ सकते, तो ये जो लो है ये लो के नीचे ये एक्चुअली सेल होने वाला था तो वो सेल हुआ नहीं। अभी मैंने क्या किया, इंट्राडे में मैंने ये लो पकड़ा था, इसके नीचे पाँच सौ सत्तर के नीचे मैंने एक सेल दिया था, पाँच सौ या छह सौ सत्तर के नीचे सेल दिया था, उसका एक चालीस एक पॉइंट का या पचास पॉइंट का इफेक्ट आया, लेकिन वो ज़्यादा देर टिका नहीं और यहाँ से ये वापस ऊपर आ गया और ऊपर की तरफ मूवमेंट दे दी। तो सेल के लिए यहाँ पे ये सेल मूवमेंट ज़्यादा हुआ नहीं और ऊपर की तरफ अभी जैसे कि आज के दिन में हम लोग देखेंगे तो जैसे कि यहाँ से ये ऊपर आने के बाद ये लो ये लो से ये ऊपर आया, ये फर्स्ट हाई, ये सेकंड हाई क्रॉस होने के बाद यहाँ पे बाय हो गया। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कोई भी ये ये लो से मैंने डाउनवर्ड एंगल डाला नहीं टूटा, ये लो से मैंने डाउनवर्ड एंगल डाला नहीं टूटा, ये लो से मैंने डाउनवर्ड एंगल डाला नहीं टूटा। तो ये लो तो पकड़ना ही गलत है, यही लो पकड़ना चाहिए क्योंकि ये हाई के ऊपर ये हाई मारा हुआ है। तो कंटिन्यूस मूवमेंट वो आ, चलती रही आज के दिन में। आज के दिन में अभी कल क्या होगा, तो ये कल जैसे कि मैंने बोला ये ब्रॉडनिंग पैटर्न अभी भी हो रहा है, ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस लेगा, नीचे के साइड में सपोर्ट लेगा। कल बजट डे है, बजट में आपको ऊपर की साइड में अलर्ट रहना है कि शायद ये यहाँ पे एक बाय सिग्नल जनरेट करके सेल सिग्नल दे देवे, या तो नीचे आके सेल सिग्नल देके बाय सिग्नल जनरेट करे, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। तो ये दोनों पॉइंट मैंने आपको क्लियर कट दिए हैं, इसके ऊपर बाय सिग्नल जनरेट होगा। आप टेलीग्राम में अगर मेरे साथ जुड़े हो तो मैं आपको वहाँ पे आपको अलर्ट करते रहूँगा कि यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग, कि बाय सिग्नल जनरेट होने के बाद कौन सा स्टॉप लॉस रखना चाहिए और सेल सिग्नल जनरेट होने के बाद कौन सा स्टॉप लॉस रखना चाहिए, ये मैं आपको टेलीग्राम में लाइव में बता दूंगा। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस के हिसाब से देखेंगे तो सत्रह सात सौ पचहत्तर, सत्रह सात सौ नब्बे ये जो जोन है, ये जो जोन है ये अगर क्लियर होता है तो एक अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकती है, जो सत्रह आठ सौ नब्बे, नौ सौ अस्सी, अठारह हज़ार तक की भी जा सकती है। और नीचे के साइड में पाँच सौ तीन सौ साठ का जो एक सपोर्ट है वो अगर टूटता है तो एक सेल ऑफ एक्सपेक्टेड है। उसके पहले ये पाँच सौ नब्बे और चार सौ नब्बे का एक सपोर्ट रहेगा। तो मैंने आपको आज के दिन में यहाँ पे एक सेल सिग्नल हुआ ही नहीं, बल्कि एक्चुअली छोटा सा स्मॉल सिग्नल हुआ था, लेकिन वो हिट कर दिया स्टॉप लॉस और बाद में सेल हुआ नहीं तो एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ। तो ये मैंने आपको बता दिया। बजट के हिसाब से मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कल छोटी क्वांटिटी में अगर आप काम करेंगे तो बेटर रहेगा। कोई भी कॉल पुट आप छोटी क्वांटिटी में काम कीजिए और अगर फ्यूचर में भी काम करते हो तो विदाउट स्टॉप लॉस आप मत कीजिए। और ब्रॉडनिंग पैटर्न के ऊपर आप ध्यान दीजिए। अगर आपको ब्रॉडनिंग पैटर्न नहीं पता है तो आप जाके पीछे का वीडियो देख सकते हो, ब्रॉडनिंग पैटर्न के ऊपर मैंने डाला हुआ है, वो वीडियो देखेंगे तो आपको ये ब्रॉडनिंग पैटर्न कैसे काम करता है वो पता चलेगा। और ये कल ब्रॉडनिंग पैटर्न काम करने वाला है और यहाँ से ऊपर और नीचे अगर सेल ऑफ आता है तो कैसे होएगा ये आपको ब्रॉडनिंग पैटर्न देखने के बाद पता चलेगा कि ये कैसे बाय होएगा और कैसे सेल होएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। बजट के लिए सबको मैं आ, अच्छा बजट दिन जावे, अपॉर्चुनिटी दोनों को रहेगी, बायर्स को भी रहेगी, सेलर्स को भी रहेगी। अपने अपने स्किल, अपने अपने कॉन्फिडेंस के हिसाब से आप ट्रेड करना और सक्सेसफुल होना, यही मेरी दुआएं है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और subscribe कीजिए। जय हिंद, thank you.